अलेकुम आप सब का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल माई किचिन माई डिश में और मैं हूँ शगुफता आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बिल्कुल यूनीक और बिल्कुल ब्रैंड न्यू रेसिपी रेस्टोरेंट स्टाइल रोस्टेड चिकन की तो यह देख यह चिकन बन के तयार है इस रेसिपी को आप ट्राइ करेंगे तो आपको बहुत मजा आएगा तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं मैंने क्या क्या किया है इसके अंदर मैंने ले लिया एक पूरा चिकन कटवा कर बूचर से बिल्कुल साफ करा लिया है अं मैंने लगा लिया जैसा कि मैंने मुर्ग मुसलम और पहले बहुत सारे होल चिकन के अंदर आपको कट्स लगाते हुए दिखाया है बिल्कुल वैसे ही तो यह देखिए कट्स लग गए और बड़ा खुबसूरत सा डिजाइन दिखाई देने लगा सीने पर अब इसका मसाला रेडी करेंगे तो मैंने ले लिए एक मिक्सिंग बूल और इसके अंदर मैं डालूँगी 4 टेबल स्पून घर की जमाई ताजी दही जिसमें से पानी निकल चुका है तो 4 टेबल स्पून दही मैंने ले ली अब इसके अंदर और दूसरे मसाले मिलाएंगे इसके अंदर डालेंगे कुछ मसाले, हल्दी आधा चमच, नमक स्वादा नुसार, मैंने एक चाय का चमच नमक डाला, एक चमच का सूरी मेथी, आधा चमच काली मिर्च पाउडर, एक चमच गरम मसाला पाउडर, एक चमच जीरा पाउडर, एक चमच धैनिया पाउडर, दो चमच लाल मिर्च कुटी हुई यह फ्लेक्स नहीं है लेकिन मोटी कुटी हुई लाल मिर्च है आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्च को कम जादा कर सकते हैं यह बुष का Red Orange पिंच कलर है यह फूट कलर है यह मुझे बहुत पसंद है लेकिन यह टोटली ऑप्शनल है अगर आपको नहीं पसंद है तो आप ना डाले मैंने एक पिंच कलर इसके अंदर यूज किया है इससे मुझे देखने में वह बहुत अच्छा लगता है एक नीबू का रस निचोड नमक आधा चाही का चमच काला नमक पाउडर फॉर्म में और इसकी जगे आप चाहे तो चाट मसाला भी यूज कर सकते है पूरा मसाला मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से जब तक कि पूरा मसाला और कलर और दही सब मिक्स हो जाए फिर इसके अंदर आड़ करेंगे हम 2 करते हैं और जब उसे रोस्ट करते हैं तो उसका टेक्स्चर और उसका सब कुछ बहुत अच्छा होता है बहुत जूसी सा चिकन होता है अब यह चिकन को लेंगे और इसके अंदर मसाला पूरा अच्छी तरीके से लगाएंगे सबसे पहले तो पेट के केविटी के अंदर मसा कि सारे कट्स के अंदर मसाला चला जाये चमज से डाल सकते हैं सिकर के उंगलियों से चाहें तो यूज करते हुए उंगलियों से कर सकते हैं ऐसे इस चिकिन को आप बनाईए कि ज़रूर बहुत टेस्टी बनती है मसाला लग गया है इसे एक घंटे के लिए हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे फ्रिज में और इतनी देर काफी है से मैरिनेशन के लिए तो यह मैरिनेट होकर आ गई है तो अब हम इसे आज हम इसे बनाने जा रहे हैं ओइन में तो सबसे पहले इसके पैरों को दोनों को पकड़के एक मोटे धागे से बाढ़ देंगे ऐसे एक के उपर एक चड़ा के और सीने का पीस पैरों के नीचे डाल देंगे और यह आगे ही मेरी ओइन की रुटेसरी स्टिक अब इस रुटेसरी स्टिक के उपर इस चिकन को हम अच्छी तरीके से फिक्स कर देंगे ऐसे गर्दन की साइड से डालके इसे पैरों की साइड निकालके वहाँ पर इसे हम अच्छी तरीके से फिक्स करेंगे इसके दोनों वो डबल नाइफ जो आती है रोटेशरी के साथ में उसके अंदर डालके थोड़ सा यहां पर मैनत करनी पड़ेगी बैराल थोड़ी सी मैनत लगती है लेकिन ये चिकन बहुत टेस्टी होता जब किसी के सामने आप इसे खाने के लिए ले जाते हैं तो देखती है उसको तो बहुत मज़ा आजाता है देखकर ही मज़ा आजाता है अभी रोटेसरी के सिस्टम को इसके अंदर खूस देंगे दोनों साइट से खूसेंगे ऐसे गोश्त के अंदर घुस जाए दोनों तलवारे उसके तलवार के ऊपर मैंने फिट कर दिया है उसे, डबल तलवार है वो, राजा महाराजा के हाँ देखने मिलती थी, अभी तो अपन सब राजा महाराजा हैं, आप भी राजा महाराजा हैं, उस सारी दुनिया अपने अपने घर की महाराजा महारा लिए, तो महाराजा का खाना खाएं, बहुत ही systematic ढंग स चला जाएगा, यह fix हो गया, अभी दूसरी तरफ से भी यह दूसरी वाली तलवार को लगा देंगे, समाले हाथ, मेरा हाथ बच गया है, नहीं तो लगता था, घुस जाता था चिकन के बज़ए मेरे हाथ में, इसे भी फसाद दिया इसके अंदर, गोश्ट के अंदर खूस से टाइट कर देंगे, यह ऐसे, पूरा टाइट हो गया, यह रोटेश्री स्टिक के ओपर चिकन पूरी अच्छी तरीके से fix हो गई है, अब देखिए यह गर्दन जो है, ऐसे लटक रही है, तो इसे मैं यहाँ से काटता हूँगी, एक्चली मुझे यह पहले ही काट देना चाहिए था, बहराल, मैंने इसे काट लिया है, और इसको मैं डाल दूँगी, पेट की किविटी के अंदर, यह वही पर पक जाएगा, ऐसे, तो यह बिल्कुल अच्छी तरीके से fix हो चुका है, अब इसे हम डाल देंगे, ओन की रोटेश्री के अंदर, और लेकिन इससे प तो क्या है, उससे वो फैलेगा नहीं, बहुत अच्छी तरीके से पकेगी, दो टूथ पिक लगाकर हमने इस पीस को यहाँ पर adjust कर दिया, fix कर दिया है, तो यह रोटेश्री के ऊपर चिकन एकदम अस्बूती से fix हो गई है, इसमें जो मसाले वगेरा गिरे हुए हैं, वो सा इस रोटेश्री को उसमें डालने जाते हैं, तो हाथ जलने का चांस रहता है, इसलिए, तो देखिए, अब रोटेश्री मोड के ऊपर मैंने इस stick को fix किया, रोटेश्री मोड अन कर दिया है, और मैंने चिकन को एक घंटे का टाइमर लगा दिया है, पकने के लिए, बीच ब मसाले में मिक्स किया था, तो वो चिकन जब ऐसे से घूमती है, तो वो ओल मसाला सब चिकन के अंदर अब्जॉब हो जाता है, इसके उपर से थोड़ा थोड़ा घी डालेंगे, आप चाहें तो मकन डाल सकते हैं, और ये पकती जाएगी, और पकते पकते वो घी जमा हुआ जो है, वो पिघल-पिघल के पूरे चिकन में भी लिपटेगा, थोड़ा बाहर भी टपकेगा, वो बाद में आप निकाल सकते हैं, नीचे की डिप ट्रे में टपक रहा है वो घी, उस घी को भी आप उपर से बाद में सर्विंग के टैम पे निकाल सकते हैं, ये 50 मिनट के हो गए हैं, ये 50 मिनट के पोजीशन है, तो ये 50 मिनट के पोजीशन में देखिए अब ब्राउन ब्राउन स्पार्ट्स दिखाई देना शुरू हो गए हैं, और घी उसका जो है गोश्ट में अब्ज़र्ब हो रहा है, और गोश्ट के बीच में से हड्डियां दिखाई दे और वो जो शाइनिंग दिखाई दे रही है घी की, उसको देखके ही एकदम टेंप्टिंग हो रहा है, मुझे भी बहुत टेंप्टिंग लग रहा है उसको देखना, अब ये देखिए 60 मिनट कम्प्लीट हो गया है, और पूरा एक घंटा कम्प्लीट हो गया, मैंने रोटि देखिए, रोटेसरी के उपर कैसा अच्छे से फिक्स है, अब मैं रोटेसरी को खोल के इसमें से निकाल दूगे, रिमूव कर दूगे, इसके स्कूरू को खोलेंगे, जरा गरम है स्कूरू, स्कूरू को खोलते टाइम पर जरा ध्यान रखें, अगर गरम हो तो किसी चीज से पकड़ के करें, या फिर थोड़ा ठंडा होने का वेट कर लें, और बस इस तरीके से इस रोटेसरी को मैंने दोनों साइट से वो तलवारे निकाल दी और इससे बहार निकाल लिए, और दे चमच की मदद से मैं इसे तोड़ूंगी, और अगर चिकन अच्छी गल जाती है, तो चमच से टूट जाती है, यह देखिए चमच से बड़ी आसानी से टूट गई, चिकन को गलना जरूरी है, अंदर तक पक जाना जरूरी है, इसलिए इसे पकाने में जल्दी ना करें, मै आप यह देखिए थोड़ा सा, और मैं चिकन को आपको दिखा रहे हूं, देखिए कितनी सॉफ्ट हो गई है, और एकदम जूसी, तंदूरी अगर रेस्टोरन से लेते हैं, तो बहुत सूखी सूखी सी आती है, यह एकदम जूसी तंदूरी, यह रोस्टेड चिकन, और आमेली, बाइ!